चाय तो मैंने पी लिया है और सोच रही हूँ कि थोड़ा सा लंच बनाने के लिए चलते हैं, लेकिन लंच में क्या बनाए। घर पे ना शिमला मिर्च है, लेकिन शिमला मिर्च ना सिर्फ चाइनीज वगैरह इस तरह की कुछ चीज़ें होती है या पनीर के साथ, इन सब चीज़ों के साथ ही कॉम्बिनेशन अच्छा लगता है। वो सिंपल सा आलू पनीर वगैरह ये सब बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, मुझे तो अच्छा नहीं लगता। तो क्या बनाऊँ सोच रही हूँ, तो ये बोल रही कुछ भी बना लो, तो सोच रही थी कढ़ी बनाऊंगी, लेकिन कढ़ी बनाने में टाइम लग जाएगा, तो समझ नहीं पा रही हूँ क्या बनाऊँ। देखते हैं शिमला मिर्च से ही कुछ अच्छा बना लेते हैं अगर कुछ मिल जाता है। या ना मैं शिमला मिर्च की ही सब्जी बनाऊंगी, ये मैंने डिसाइड कर लिया था क्योंकि उसको कभी ना कभी तो बनाना ही है करके। तो मैंने थोड़ी सी तैयारियां की हैं, फटाफट मैं बता देती हूँ। ये ऐसे शिमला मिर्च और प्याज को जैसे चाइनीज़ बनाने के लिए कट करते हैं वैसे कट कर लिया। यहाँ पे एक छोटा सा प्याज चॉप किया है। ये अदरक और लहसुन जिसको मैंने घिस लिया है, आपके पास पेस्ट हो तो और भी अच्छा है। और ये एक टमाटर है और ये थोड़ी सी आधा कप दही में थोड़ा सा पानी डाल के मैंने थोड़ा सा धनिया पाउडर, तो चुटकी भर नमक, चुटकी भर लाल मिर्च, चुटकी भर हल्दी करके इसको मिक्स कर दूंगी और फटाफट एक रेसिपी बना लूंगी। इसको फेंट लेती हूँ। तेल गर्म हो गया है। सबसे पहले मैं शिमला मिर्च डालूंगी क्योंकि मुझे बिल्कुल कच्चा शिमला मिर्च भी पसंद नहीं है। अब मैं इसी में ये प्याज भी डाल देती हूँ। मतलब बहुत ज़्यादा टाइम का अंतर नहीं रखा है मैंने, शिमला मिर्च को पहले डाला है, लोग प्याज पहले डालते हैं, और मैंने शिमला मिर्च को डालने के बाद भी पहले उसको 1 मिनट तक सौटे करने के बाद प्याज डाला है।
इसमें दही भी है और टमाटर भी, तो खट्टेपन को बैलेंस करने के लिए बिल्कुल थोड़ी सी, बिल्कुल पिंच शुगर ऐड कर दें। लंच वगैरह हमारा हो गया है और अब मुझे काम करना है। मुझे सबसे पहले बेड इसी कमरे से शुरू कर रही हूँ क्योंकि मुझे आज बेडशीट भी चेंज करना है। तो ये ऑफिस करते हैं तो मुझे प्रॉब्लम तो होती है, लेकिन साथ ही साथ नहीं करती रहूंगी तो वो भी बड़ी एक प्रॉब्लम हो जाएगी, तो साथ ही साथ कर लेंगे। तो आज जब मैं बेडशीट चेंज कर रही हूँ तो मैं सोच रही हूँ कि मैं ये फ़ैन भी क्लीन कर दूँ, क्योंकि मैं जनरली यही करती हूँ कि फ़ैन भी उसी दिन क्लीन करती हूँ। तो अभी मैं इसको ऑलरेडी क्लीन है, थोड़ा सा और क्लीन कर लेती हूँ।
आज की क्लीनिंग ना मैं थोड़े दूसरे फॉर्मेट से कर रही हूँ। आप देख ही रहे होंगे कि मैंने पूरे घर में झाड़ू नहीं लगाया है या पूरे घर में पोछा नहीं लगाया है। मैंने पहले बेडरूम को पूरी तरह से क्लीन कर दिया है, बेडशीट चेंज कर दिया, फैन साफ कर दिया, झाड़ू पोछा कर लिया। क्या होता है ना, मैं थोड़ा थोड़ा काम करने के बाद थक जाती हूँ, तो रिलैक्स करने के लिए फिर अगर एक जगह हो ना जो साफ सुथरा हो ना तो अच्छा लगता है। तो मैंने आज ये भी ऑफिस में थे तो इसी तरह से कर दिया, पहले बेडरूम को पूरी तरह से क्लीन कर दिया। अब मेरा हॉल रूम से बचा है, तो मुझे एक मेंटल रिलैक्सेशन है कि सिर्फ हॉल रूम ही करना है, जो भी करना है हॉल रूम ही करना है, बेडरूम मेरा डन है। तो वो काम ऐसा लग रहा है कि मेरा आधा हो गया है। तो है एक्चुअली ये साइकोलॉजिकल बात है, कुछ ऐसा नहीं है। <laughs> तो मेरा बर्तन वगैरह किचन वगैरह सब कुछ बाकी है, अभी मैं वो करूँगी। उससे पहले मैं 10 मिनट थोड़ा सा रेस्ट कर लूँगी, उसके बाद मैं उस कमरे में जाऊँगी, किचन क्लीन करूँगी, डस्टिंग करूँगी, उस कमरे का झाड़ू पोछा करूँगी, फिर रिलैक्स करूँगी। <laughs> फाइनल वाली रिलैक्स। तब तक हो जाएगा चाय का टाइम, इवनिंग चाय का टाइम, और फिर हम दोनों हस्बैंड वाइफ उनके ब्रेक पे बैठ के चाय पियेंगे। फटाफट पहले बर्तन क्लीन कर लेती हूँ। अच्छा, पहले बर्तन खाली कर लेती हूँ फिर क्लीन करती हूँ, क्योंकि और भी बर्तन उधर रखे हुए हैं, पहले उनको खाली करती हूँ। बहुत से बर्तन हो गए हैं क्लीन करने, बहुत ढेर सारे, ये भी है ये भी है। फटाफट क्लीन करना शुरू करती हूँ, वरना काम खत्म नहीं हो पाएगा। शाम की चाय से पहले काम नहीं खत्म हो पाएगा, इसलिए शुरू करते हैं फटाफट। एक बार ना क्या होता है कि अगर आप हाल छोड़ देते हैं, मतलब गिव अप कर देते हैं, तो फिर मन नहीं करता। लेकिन अगर एक बार आप ठान लेते हैं ना कि सारा काम करके ही बैठूंगी या सारा काम फटाफट खत्म कर लूंगी, तो हो जाता है, कुछ इतना टफ नहीं लग पाता। क्योंकि मेरे घर में तो आप देख ही रहे हैं, बहुत छोटा सा घर है मेरा, <laughs> 2 रूम ही है जिसमें एक ओपन किचन का कॉन्सेप्ट है, किचन के नाम से बस इतना ही है। होम टूर तो मैं चाह के भी नहीं दे सकती क्योंकि मेरे घर में कुछ ऐसा स्पेस है ही नहीं जो मैं अलग से कुछ डेकोरेट वगैरह करके दिखाऊं। हाँ, लेकिन इन फ्यूचर कुछ अगर करती हूँ उस पर स्पेस बढ़ाने की मुझे बहुत ही इच्छा है कि मैं थोड़ा सा स्पेस बढ़ाऊंगी, इसमें कैबिनेट्स वगैरह लगवाऊंगी या बनवाऊंगी कुछ, तो उसके बाद मैं थोड़ा सा डेकोरेट करूंगी। अभी मैं थोड़ा सा बिल्कुल ऐसे ही बेसिक वाला ही क्लीनिंग वगैरह करती हूँ और जो भी डेली की लाइफ होती है वही शेयर करती हूँ या वैसे ही लाइफ लीड करती हूँ। और ये एक मक्खी मुझे कर रही है बहुत ही परेशान।
ये मक्खी ना क्या होता है, खिड़की खोलती हूँ ना तो खिड़की भी मन से नहीं खोल पाती हूँ, तो उसके लिए भी क्या करना पड़ेगा, खिड़कियों पे ना वो जाली आती है ना दरवाजे पे या खिड़कियों पे, तो वो लगानी पड़ेगी। ये सब करेंगे लेकिन एक साथ ये नहीं हो पाता है। मतलब नॉर्मल फैमिलीज जो होती है वो एक साथ कितना क्या कर पाएगी। तो हमने आते ही बहुत कुछ किया है, आपने देखा है ये घर हमें बिल्कुल ही खाली मिला हुआ था, तो उस हिसाब से तो ठीक ही है। भी रहता है मेरे पास ना, उसी में खुश रहने की कोशिश करती हूँ, उसी को थोड़ा सा क्लीन रखने की कोशिश करती हूँ। हो सकता है कि मेरा घर इतना डेकोरेशन नहीं है मेरे घर में, या सजाने संवारने की उतनी चीज़ें नहीं है मेरे पास, तो लेकिन जो भी है उसी को मैं थोड़ा सा क्लीन करने की कोशिश करती हूँ, उसी में खुश रहने की कोशिश करती हूँ, उसी को मेंटेन रखने की कोशिश करती हूँ। अगर धीरे धीरे मेरा थोड़ा सा खुद का कुछ मतलब YouTube जो चैनल है मेरा, उसने मुझे सपोर्ट किया या मेरे व्यूअर्स ने मुझे सपोर्ट किया और मैंने कभी थोड़ा सा ग्रो किया ना, तो फिर डेफिनेटली मैं आपके साथ कुछ और भी शेयर कर पाऊंगी।
रिकॉर्डिंग करने में ना थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है। अभी जो मैंने ये लगाया हुआ है ना कैमरा, वो लगाया हुआ है कैमरा मतलब वही मोबाइल को मैंने अभी वो चेयर पे, वो प्लास्टिक वाली चेयर पे कॉर्नर पे किसी तरह से सेट किया हुआ है, क्योंकि उसको अब रिस्क नहीं ले सकती, क्योंकि वो ये मोबाइल मेरा लास्ट होप है, वो भी हस्बैंड का भी ऑफिस वगैरह इसी से चलता है ना। 5 मिनट लगते हैं डस्टिंग करने में। और ये वो प्लास्टिक वाली झाड़ू सिर्फ डस्टिंग के लिए, पर्दे सोफे ये भी कर देते हैं, दीवार पे रहती है बस। मुझे ना सोफे कवर का ना थोड़ा सा और भी वो चाहिए, लेकिन मुझे बनाने का मन करता है खुद अपने हाथ से कपड़े खरीद के, लेकिन मेरे पास मशीन नहीं है। मशीन नहीं भी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि हाथ से अंदर की तरफ सिलाई चली जाएगी, इसमें कोई ऐसी फिनिशिंग वाली बात नहीं होगी उतनी। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि मुझे कपड़े का मार्केट वगैरह यहाँ gurgaon में कुछ भी नहीं पता, और बनारस में मुझे पता है दाल मंडी है, नई सड़क है, वहां से मिल जाती है। तो देखते हैं अगर कभी जाएंगे वगैरह तो ऑप्शन लेके आएंगे, और हाथ से बनाऊंगी तो आपके साथ जरूर शेयर करूंगी। थोड़े बहुत काम ये सब मैं कर लेती हूँ और मुझे अच्छा भी लगता है ये सब करने से। और पॉसिबल होगा तो कभी एम्ब्रॉयडरी वाला भी बनाऊंगी, वो भी बहुत अच्छा लगता है मुझे। ये हो गया सारा। ये सब कॉटन से भी पोंछते हैं, कभी कभी ये प्लास्टिक वाले से भी कर देती हूँ। अब बारी है झाड़ू लगाने की, झाड़ू लगा लेती हूँ फटाक से। काम मेरे लगभग 95% हो गए हैं। रात में सिर्फ रोटियां बनानी है और मुझे एक और काम करना है कि मुझे जो कॉर्नर का सेल्फ है उसको क्लीन करना है। तो मैं आ गई हूँ अभी बज रहे हैं 5:45। मैंने जैसा कि आपको बताया था कि मैं काम को इस तरह से मैनेज करती हूँ कि सारी क्लीनिंग वगैरह सब होने के बाद 6 बजे तक खाली हो जाऊं, ताकि उस टाइम पे मैं 5:30 6 मतलब लगभग लगभग खाली हो जाऊं, ताकि उस टाइम पे मैं इनको एक इवनिंग की चाय दे पाऊं और हम लोग थोड़ा सा उसी टाइम पे बैठ सके। तो मैं अभी अभी कमरे में आई हूँ और सोच रही हूँ कि एकदम चाय को बना के लाते हैं, और 5:45 बज रहे हैं, 5 मिनट लगेंगे 2 कप चाय बनाने में, और फिर चाय लेके आऊंगी, उसके बाद ही बातें करेंगे, थोड़ा सा रिलैक्स करेंगे, ठीक है। तो सोच रही हूँ बना ही लेती हूँ अभी चाय। देखो दूध निकाल रही हूँ ना, तो फिर पता चल रहा है कि दूध का पैकेट काटना पड़ेगा शायद से, क्योंकि ये इतना ही है मेरे पास।
ये इतना ही है। होप कर रही हूँ कि अभी चाय बन जाए ताकि मुझे फिलहाल अभी नहीं काटना पड़े, और क्योंकि काटना पड़ेगा तो फिर इसको दूध को उबालना पड़ेगा। हो गया हो गया हो गया हो गया, thank God, thank God.
देखा आप लोगों ने, अभी थोड़ी देर पहले से बारिश स्टार्ट हुई है।
लेकिन ये बारिश होगी नहीं, कहाँ हो रही है, बस थोड़ी सी ऐसे होगी,
हाँ मतलब थोड़ा बहुत अभी ड्रिजलिंग हुआ है और होके ख़त्म हो गया।
खत्म भी हो गया।
तो हम लोग जा रहे हैं अभी, तो chandni बोले मौसम अच्छा है तो अभी इधर आके खाना खाने के लिए बोल रही है इस वाले रूम में, टेबल पे जो ड्राइंग रूम में।
टेबल पे
हम लोग जनरली काम वाम मेरा ख़त्म हो गया, अभी छुट्टी हो गई है, और मैं जनरली वहीं पे बैठ के खाना खा लेता हूँ ना कुछ देखते देखते। तो chandni बोल रही कि इधर आके खाइए, आज मौसम अच्छा है। तो अभी जाते हैं। आज इसने इतना बढ़िया एक सब्ज़ी बनाया ना, तो ऑसम बनाया दिया है रेसिपी, तो आप लोगों ने देखा ही होगा।
रेसिपी दिया है। हाँ
तो अभी जाता हूँ मैं, उसको एंजॉय करूँगा और थोड़ा सी मछली भी है उसको भी खाऊंगा। वाह आ गया। अरे भाई साहब, गरम गरम फुलके, नीचे वाला अभी भी गरम है, ऊपर वाला तो गरम है ही है, नीचे वाला भी गरम है।
अभी तो
ये वाली सब्जी मैं बोल रहा था, ये वाली, ये देख रहे हैं आप लोग, ये वाली ज़बरदस्त बनी है। और ये तो फिश है, फिश करी। तो आप लोग को मुंह में पानी आ गया। हो बाइट लेके दिया, बहुत ही टेस्टी बना,
thank you.
ये खा के मज़ा आ गया। फिश करी खाने की ज़रूरत ही नहीं है, इतना टेस्टी बना है।
वो रेस्टोरेंट जैसा बना है ना, खाली पनीर होता तो ऐड कर देते,
पनीर होता है, चिकन भी डाल सकती है।
चिकन है नहीं घर पे, होता तो जरूर डाल देते जनाब।
मछली करी भी बहुत अच्छा है। अब पता चला मेरे सेहत का राज, दिन पे दिन मेरा वजन बढ़ता जा रहा है। ऐसे अच्छा अच्छा खाना बनाती है ना, वो खा के।